आज हम बनाएँगे उपवास स्पेशल डोसा। तो उसके लिए हम यहाँ पे बैटर तैयार करेंगे। तो इंस्टेंट डोसा बना रहे हैं, जिसके लिए हमें चाहिए वरई का चावल। वरई का चावल यहाँ पे हमें दो कटोरी चाहिए। तो दो कटोरी हमने यहाँ पे वरई का चावल लिया, जिसे समा चावल भी कहा जाता है। आप जितनी क्वांटिटी में नाश्ता बनाना चाहते हैं उस हिसाब से ले लीजिएगा। और उसके लिए हमें एक कटोरी साबूदाना लेना है। कच्चा ही है, दोनों ही चीज़ें कच्चे ही यूज़ करेंगे। सिर्फ इसे हमें एक बार धो लेना है, इसे हमें भिगोना नहीं है, बिल्कुल इंस्टेंट बना रहे हैं। तो चलिए अब दोनों को हम अच्छे से एक बार धो लेते हैं। नवरात्रि के उपवास चल रहे हैं तो इसमें आप इसे ज़रूर बना सकते हैं। बिल्कुल कम तेल में बनने वाला नाश्ता है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा, बनाने में आसान। तो यहाँ पे हम इसे धो लेते हैं। आप चाहे तो इसे पोंछ कर भी ले सकते हैं, लेकिन धोने से ये जल्दी हो जाएगा और आसानी से साफ भी हो जाएगा। तो एक बार हमने अच्छे से इसको धो लिया है। चलिए इसमें से एक्स्ट्रा पानी निकाल लेते हैं। जैसे मैंने पहले कहा, इसे हमें भिगोना नहीं है, तो हम इसे इंस्टेंट पीस लेते हैं। तो, तो इसे हम थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेते हैं। जितना हो सके उतना इसका महीन पेस्ट हमें बनाना है, क्योंकि हम इसके डोसे बना रहे हैं तो बैटर जितना स्मूथ होगा डोसा उतना ही परफेक्ट यहाँ पे स्प्रेड होगा। देख सकते हैं। चलिए इसी तरह से हम इसको पीस लेते हैं। तो डोसे के साथ खाने वाली चटनी बनाएँगे, तो जिसके लिए लिया है एक कटोरी मूंगफली, भुनी हुई मूंगफली का यूज़ कर दीजिएगा, अच्छी लगती है चटनी में। एक कटोरी ही डेसिकेटेड कोकोनट, कुछ हरी मिर्च ली है, हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच जीरा डाल दिया है। थोड़ा सा हम इसमें दही डाल देंगे या फिर आप इसमें पानी भी डाल सकते हैं। एक कटोरी या फिर आधा कटोरी आप इसमें, कंसिस्टेंसी आपको जितनी गाढ़ी या पतली चाहिए उस हिसाब से दही और पानी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। नमक डाल दिया है टेस्ट के अनुसार। दही डालेंगे तो पूरा दही डाल दीजिएगा या फिर दही आधा दही और आधा पानी भी आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन दोनों की क्वांटिटी एक कटोरी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। एक चम्मच हम इसमें चीनी डाल देते हैं ताकि चटनी का फ्लेवर अच्छा आ जाए। तो चलिए अब इसे हम पीस लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी चटनी बनकर तैयार है। उपवास स्पेशल चटनी है। अगर आप उपवास में हरा धनिया खाते हैं तो आप इसमें हरा धनिया ज़रूर से डाल सकते हैं। चटनी की कंसिस्टेंसी अगर आपको थोड़ी सी रनी रखनी है तो आप इसमें थोड़ा सा दही या पानी की मात्रा बढ़ा सकते हैं। तो बैटर हमने पीस के रखा था, उसमें थोड़ा पानी डाल देंगे और इसको डोसे की कंसिस्टेंसी तक आने तक हम इसको मिलाएंगे। पानी एकदम से ना डालिएगा।
मिलाते हैं अच्छे से। उपवास स्पेशल ढेर सारी रेसिपी हमारे चैनल पे है, आप चाहे तो उसे भी देख सकते हैं। इंस्टेंट उपवास रेसिपी है, जब भी मन करे आप इसे खा सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं कि सिर्फ इसे उपवास में ही खाया जा सकता है, इसे आप वैसे ही रोज़ सुबह नाश्ते में भी बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हमारा डोसे का बैटर तैयार है। तो नमक डाल देते हैं टेस्ट के अनुसार। नमक डालने के बाद थोड़ा सा मिला दीजिएगा और यहाँ पे हमारा बैटर तैयार है। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, परफेक्ट। चलिए गैस पर मैंने तवे को गर्म होने के लिए रख दिया था। डोसा स्प्रेड करते हैं। देख सकते हैं कितनी आसानी से डोसा स्प्रेड हो रहा है। बैटर को अच्छे से स्मूथ यहाँ पे पीस लीजिएगा तो आपका भी डोसा ऐसे ही स्प्रेड हो जाएगा। पलट देते हैं। वाह, परफेक्ट कलर आ गया है। जाली भी आप इसके ऊपर की देख सकते हैं, परफेक्ट है। तो चटनी के साथ हमने इसको सर्व किया है। तो कैसी लगी आज आपको ये उपवास स्पेशल दोसा की रेसिपी? अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में।